thand Mein Garib ke ghar I nai Razai.
Parvati देखो, अ, मैं अभी शॉपिंग करने के लिए जा रही हूँ, ठीक है? तुम थोड़ा घर का ध्यान रखना, बच्चे स्कूल से आ जाएंगे तो उन्हें खाना खिला देना। जी मालकिन, जैसा आप कहें। मालिनी ऐसा कहने के बाद अपनी कार में बैठती है और शॉपिंग के लिए निकल जाती है। कार में बैठने के बाद उसे याद आता है कि उसने नोट की गड्डी अपने कमरे में यूं ही खुली छोड़ दी थी। अरे ये क्या किया मैंने? ओहो, मैंने तो अपने सारे नोट की गड्डी ऐसे ही खुले में छोड़ दी। अगर किसी ने उठा ली तो? अरे कहीं ये नई वाली नौकरानी पैसे तो नहीं निकाल लेगी। मालिनी ऐसा सोच रही होती है कि तभी उसके दिमाग में ख्याल आता है, इस नौकरानी के घर का एड्रेस तो मुझे पता है, फिर दिक्कत की क्या बात है, मैं इसी प्रकार इसे देख लूंगी कि ये भरोसे लायक है या नहीं। ऐसा सोचकर मालिनी शॉपिंग के लिए निकल जाती है। इसके बाद वो एक बहुत बड़े मॉल में जाती है और वहां पर मैनेजर को बहुत सारे कंबल का ऑर्डर देती है। अ, देखिए, आपको पता है ना कि हर साल मैं गरीबों में कंबल और खाना बांटती हूँ। इस बार भी मुझे कंबल और खाना बांटना है। इस बार मुझे कम से कम हजार कंबल का सेट चाहिए।
जैसा आप चाहोगी बिल्कुल वैसा ही होगा। मैं एक हजार कंबल का सेट आपके घर पर पहुंचा देता हूं।
मालिनी ऑर्डर देने के बाद अपनी ज़रूरत का सामान लेती है और अपनी पसंद की एक बहुत महंगी Razai लेकर अपने घर लौट आती है। जब पार्वती Razai देखती है तो उसे अपने बच्चे याद आते हैं। हे भगवान, ठंड तो बढ़ती ही जा रही है और मेरे बच्चे भी बिना Razai और कंबल के रहते हैं। मुझे तो उनके लिए भी Razai लेनी थी, लेकिन अभी तो मेरे पास इतने पैसे हैं भी नहीं। अब मैं क्या करूं? पार्वती थोड़ी सी परेशान हो जाती है। इसी के चलते मालिनी जब पार्वती का चेहरा देखती है तो उसे कुछ समझ नहीं आता। क्या हुआ पार्वती, तेरे चेहरे के बारह क्यों बजे हैं? अ, बस ऐसे ही मालकिन, मैंने सारा काम कर दिया है, अब मैं जा रही हूँ। मेरे बच्चे घर में मेरा इंतजार कर रहे होंगे। पार्वती जब घर पर आती है तो उसके बच्चे धूप में आंगन में बैठे हुए उसे नजर आते हैं। दोनों यहाँ पर क्यों बैठे हो तुम? हाँ, घर के अंदर बैठकर पढ़ाई क्यों नहीं कर रहे हो?
माँ, अंदर बहुत ठंडा लग रहा है, कम से कम बाहर आंगन में धूप है, इसीलिए हम लोग यहाँ बैठकर काम कर रहे हैं। हाँ माँ, हमारे सभी दोस्तों के पास अच्छे अच्छे स्वेटर हैं और हमारे पास कुछ भी नहीं है, सिर्फ एक चादर है। रात को उसमें भी बहुत ठंड लगती है माँ।
परेशान क्यों हो रहे हो तुम? चिंता मत करो, मैं बहुत जल्दी एक Razai लूंगी और फिर हम उसे गरम गरम ओढ़ेंगे, बहुत आराम से सोएंगे Razai में। ये सुनकर दोनों बच्चे आराम से धूप में बैठकर पढ़ाई करते रहते हैं। तो वहीं पार्वती चुपचाप घर के अंदर जाती है और खाना बनाने लगती है। तभी राजेश भी काम पर से वापस आ जाता है।
क्या बना रही हो? जल्दी से मुझे खाने को दे दो, बहुत जोर से भूख लगी है।
आ, आप हाथ मुंह धो लीजिए ना, मैं अभी आपके लिए खाना परोस देती हूँ।
पार्वती ऐसा कहकर कुछ ही देर में राजेश को खाना परोस देती है, जिसके बाद वो अपने बच्चों को भी खाना खिलाती है। ऐसे ही देखते ही देखते शाम हो जाती है और शाम के समय बहुत ज़्यादा ठंडी ठंडी हवाएँ चलने लगती हैं। दोनों बच्चे घर के अंदर बैठ जाते हैं और वहीं रात का खाना खाने के बाद पार्वती ज़मीन पर चटाई बिछाकर उस पर बिस्तर लगा देती है और वही फटी पुरानी चादर निकाल लेती है।
माँ, इस अकेली चादर में बहुत ठंड लगती है रात को। हाँ माँ, आप नई Razai कब खरीदोगे माँ?
हाँ हाँ मुझे भी पता है कि इस चादर में ठंड लगती होगी, लेकिन जब मेरे दोनों बच्चे मेरे पास होंगे तो उन्हें जरा भी ठंड नहीं लगेगी। चलो, तुम दोनों मेरे पास आओ, मैं तुम्हें सुलाता हूँ।
राजेश ऐसा कहकर अपने दोनों बच्चों को सुला देता है। दोनों बच्चों के सोने के बाद पार्वती बिना चादर के ही एक कोने में सो जाती है।
भाग्यवान इस तरह बिना चादर के रात को सोओगी तो तुम्हारी तबीयत खराब हो जाएगी। थोड़ा सा कोना लेकर चादर के अंदर आ जाओ।
ज़्यादा मेरे बच्चों को चादर की ज़रूरत है। आप तो देख ही रहे हो ना, ठंड कितनी ज़्यादा बढ़ रही है। इन्हें अब एक Razai की ज़रूरत है।
मेहनत कर तो रहा हूँ। जैसे ही मालिक मुझे पैसे दे देंगे, मैं उनके लिए एक Razai ज़रूर ले आऊँगा।
राजेश ये इस तरह खाने के बाद सो जाता है। अगले दिन जब सब सुबह सुबह उठते हैं तो राजेश अपने काम के लिए निकल जाता है। काम पर वो दिन रात मेहनत करता है और शाम होते ही वो अपने मालिक से पैसे माँगता है।
मालिक, मेरे दोनों बच्चे रोज़ाना ठंड में सोते हैं। मुझे बहुत बुरा लगता है। ऊपर से घर का राशन भी खत्म हो गया है। मजबूरी है, मुझे कुछ पैसे दे दीजिए, चाहे पूरे नहीं थोड़े ही दे दीजिए। अरे जब देखो पैसे ही माँगता रहता है। अभी मेरे पास पैसे नहीं है। कल जब बैंक से लेकर आऊँगा तब दे दूँगा।
राजेश का मालिक ऐसा कहकर वहाँ से चला जाता है, जिसके बाद बेचारा राजेश मायूस होकर वापस घर लौट आता है। क्या हुआ जी? आपका मुँह क्यों लटका हुआ है?
मालिक से पैसे मांगे लेकिन उन्होंने पैसे नहीं दिए। अब मैं क्या करूँ? अपने बच्चों को ठंड से कैसे बचाऊं?
पार्वती भी ये सोचकर थोड़ी चिंतित हो जाती है, लेकिन अब उनके पास और कोई चारा नहीं था। दोनों रात को फिर से चादर ओढ़कर अपने बच्चों को लेकर सो जाते हैं, लेकिन रात में कभी चादर किसी के ऊपर से हटती है तो कभी किसी के ऊपर से हट जाती है। इसी के चलते दोनों के बच्चे बहुत ज़्यादा बीमार हो जाते हैं। अरे, ये क्या? मेरे बच्चों को तो बुखार चढ़ गया है। अब मैं क्या करूँ? कुछ समझ नहीं आ रहा। पार्वती भी अपनी मालकिन से पैसे मांगने की सोचती है, लेकिन वो एक हफ़्ते के लिए विदेश चले जाती है, जिसे पार्वती को बहुत अफसोस होता है। वहीं दूसरी तरफ़ राजेश का मालिक बड़े ही रो रो कर राजेश को पैसे दे देता है। उस दिन राजेश बहुत खुश होता है और रास्ते में आते हुए बस एक ही बात सोच रहा होता है।
आज तो मैं बच्चों के लिए Razai लेकर ही जाऊँगा। मेरे बच्चे ठंड में बीमार हो गए हैं, मैं उन्हें ऐसे नहीं देख सकता।
राजेश ऐसा सोचकर अपने घर की तरफ़ आ रहा होता है, लेकिन रास्ते में एक कार से लड़की का एक्सीडेंट हो जाता है। उसको देखकर सभी लोग वहाँ तमाशा देख रहे होते हैं, लेकिन राजेश से उसकी हालत देखी नहीं जाती। वो उसे फ़ौरन उठाता है और वहाँ से अस्पताल ले जाता है, जहाँ वो अपने पैसों से उस लड़की का इलाज करवाता है।
डॉक्टर साहब, इस बच्ची को कुछ नहीं होना चाहिए। आप इसका अच्छे से इलाज कीजिए, मैं पैसे दूँगा।
अपने बच्चों के बारे में ना सोचकर वो सारे पैसे उस लड़की के इलाज में लगा देता है और वापस घर लौट आता है। उसका मुरझाया हुआ चेहरा देखकर उसकी पत्नी और उसके बच्चे सब समझ जाते हैं, जिसके चलते कोई भी उसे कुछ कहता नहीं है।
बच्चों, कुछ दिन और सही, भगवान और कितना ही हमारे ऊपर जुल्म कर सकता है। उसे कभी न कभी तो हमारे ऊपर तरस आ ही जाएगा।
राजेश ऐसा अपने बच्चों से कहकर उन्हें चटाई पर लिटा देता है और उन्हें चादर उड़ाकर सुला देता है। दोनों बच्चे और दोनों मियाँ बीवी ठंड से कपकपाते रहते हैं। वहीं खिड़की से एक आदमी उन्हें इस तरह देखता है और तुरंत उनके घर का दरवाज़ा खटखटाता है।
अरे, अब इस समय कौन आया होगा? चलो मैं देखता हूँ।
जैसे ही दरवाज़ा खुलता है, वहाँ एक बहुत ही अमीर आदमी एक Razai, कुछ कपड़े और कुछ खाने के सामान को लेकर साथ में खड़ा होता है।
तुम लेटी रहो पार्वती। मुश्किल से मिला है मुझे आपका घर। मुझे यकीन नहीं होता, आज भी लोगों के अंदर इंसानियत बाकी है। आपने जो मेरी बेटी के लिए किया शायद कोई कभी नहीं करता, और मेरी बेटी वही तड़प तड़प कर मर जाती। लेकिन आज आपकी वजह से मेरी बच्ची जीवित है और सांस ले रही है। मैं आपका शुक्रिया अदा करने आया हूँ। ये Razai, ये गर्म कपड़े और खाने का कुछ सामान लाया हूँ, इसे स्वीकार कर लीजिए।
Razai देखते ही राजेश बहुत खुश होता है। उसे नहीं पता था कि उसके किए अच्छे कर्मों का फल उसे इस प्रकार मिलेगा। वो सारा सामान स्वीकारता है और उस रात वो अपने दोनों बच्चों को लेकर पत्नी के साथ और खुद Razai ओढ़कर सोता है।
ओहो, माँ माँ, आपको ठंड नहीं लग रही क्या? अरे, मुझे तो बहुत ठंड लग रही है। माँ, चलो ना अंदर। ओहो, तुम तीनों बाहर क्या कर रही हो? मैं झाड़ू लगा रही हूँ, घर के अंदर बैठ जाओ, वरना ठंड लग जाएगी तो बुखार हो जाएगा। जब देखो पीछे पीछे घूमती रहती हो माँ माँ करके। तो माँ, अंदर चलो ना। अरे बाबा, आ रही हूँ। ठंड लग रही है, अंदर चलो, फिर मैं आलू की रोटी बनाकर खिलाऊँगी। ये बल्ले बल्ले, हम तो आलू का पराठा खाएँगे इतने समय बाद, ये। तीनों बच्चियाँ अपनी मामूली सी झोपड़ी के अंदर जाकर बैठ जाती हैं। फिर सविता अपनी बेटियों को आलू की रोटी चाय के साथ बनाकर खिलाती है। तीनों बहुत खुश होती हैं।
माँ, हम इससे भी खुश हैं, बस आप हमें स्वेटर लाकर दे दो। देखो ना, दीदी की फ्रॉक फटी है और जुराब भी नहीं है। हमें बहुत ठंड लग रही है माँ, प्लीज़ हमें स्वेटर दिला दो ना। मैं कितनी बदनसीब माँ हूँ कि अपनी बच्चियों को एक स्वेटर भी नहीं दिला पा रही हूँ। और तो और उन्हें ठीक से पाल भी नहीं सकती। कपड़े क्या खाने के लिए ही मोहताज होना पड़ता है। क्या हुआ माँ, आप कहाँ खो गई? ये लीजिए, मेरे हाथ से खाना खाइए। अरे, अब आप रोने लग गई। मिर्ची खिला दी क्या मैंने आपको? नहीं, बस तुम्हारे पापा की याद आ गई। तुम्हारे पापा भी मुझे ऐसे ही खिलाते थे। पता नहीं क्यों भगवान ने उन्हें हम सबसे छीन लिया। उनके बिना ये ज़िंदगी बदतर सी हो गई है। ये गरीबी की ज़िंदगी कैसे कट रही है, यह सिर्फ़ भगवान जानते हैं। माँ, रो नहीं, हम तीनों हैं ना आपके साथ। हाँ मेरी बच्चियों। अच्छा तुम यहीं रहो, मैं काम करने जा रही हूँ। मेरे काम पर जाने का वक्त हो गया है। तुम यहाँ से कहीं मत जाना, ख्याल रखना। ठीक है माँ। सविता अपने काम पर चली जाती है, जहाँ वह कंस्ट्रक्शन साइट पर पत्थर, ईंट, सीमेंट उठाने का काम किया करती थी। अपने सर पर ढेर सारा वज़न लेकर वह दो माले चढ़ती है, फिर आती है, जिससे वह थक जाती है। फिर वहीं वो स्कूल के बच्चों को देखती है। <laughs> ये बच्चियाँ स्कूल जा रही हैं। मुझे भी अपनी बेटियों को स्कूल में पढ़ाना है, ताकि वो मेरी तरह ये ईंट पत्थर ढोने का काम ना करें। अपने पाँव पर खड़ी हूँ। मुझे और मेहनत करके दाखिला कराना ही होगा।
अरे तुम्हारे हाथ चलना बंद हो गए हैं क्या? हाँ? क्यों हो गए बंद तुम्हारे हाथ चलना? तुम गरीबों को मैं यहाँ पर आराम करने के पैसे नहीं देता हूँ। तुम गरीब होते ही हो गंदी नाली के कीड़े। जल्दी जल्दी हाथ चलाओ।
जी सेठ जी, कर रही हूँ। इस तरह सविता अपनी तीनों बेटियों को पालने के लिए ठंड में बहुत संघर्ष करती है। एक दिन केशव उससे टकरा जाता है। अरे केशव भाई साहब, आप इतनी जल्दबाजी में कहाँ जा रहे हैं?
अरे आज मेरी दोनों बेटियाँ हॉस्टल से आएँगी, काफ़ी सालों बाद। बस उनके लिए खाने पीने का सामान लेने जा रहा हूँ। पता है मेरी बच्चियाँ हॉस्टल में पढ़कर बहुत होशियार हो गई हैं, लेकिन इसके पैसे भी बहुत लगे हैं।
सच्ची भाई साहब, आप मेरी तीनों बेटी का दाखिला भी हॉस्टल में करवा दीजिए। मैं आपका बहुत आभार मानूँगी, मैं बहुत मेहनत करूँगी, बस मेरी बेटी पढ़ लिख जाए।
ठीक है, मैं दाखिला करवा देता हूँ शहर जाकर।
फिर सविता और भी ज़्यादा मेहनत करने लगती है और ओवर टाइम भी करने लगती है। उस ठंड में बस उसकी कमर टूटने लग जाती है, लेकिन उसकी मेहनत नहीं रुकती है, जिससे उसकी मेहनत का उसे फल भी मिलता है। सिर्फ़ इतने पैसों से बात नहीं बनेगी, मुझे और भी मेहनत करनी होगी, दूसरा काम करके। गरीब माँ अपनी तीनों बेटियों के लिए ठंड में ईंट पत्थर ढोने के बाद शाम को दो तीन घर में जाकर जूठे बर्तन साफ़ करती है, जिससे उसे पैसे मिलते हैं और बीस दिनों में वह अपनी बेटी के लिए हॉस्टल के पैसे जमा कर लेती है। फिर एक सुबह, शिवानी, सलोनी, प्रिया, बेटा तुम तीनों अपना ख्याल रखना, शहर जाकर खूब पढ़ना।
हाँ माँ, आपसे दूर आपके बिना कैसे रहेंगे, हमें नहीं जाना। हाँ माँ, हमें नहीं जाना। मेरे बच्चों, समझने की कोशिश करो। मैं अपनी तरह तुम्हारी ज़िंदगी नहीं बनाना चाहती, इसलिए बहुत मेहनत करना और वहाँ तुम्हें ठंड भी नहीं लगेगी। खुश रहना मेरी बच्चियों।
सविता बहन, अब चलना होगा। चलो बच्चों।
अपनी बेटियों के जाने पर सविता मन ही मन बहुत रोती है। फिर शहर जाकर केशव उसकी बेटियों का हॉस्टल में एडमिशन करा देता है। वहीं गुजरते वक्त के साथ सविता को तीन तीन बेटियों के लिए कड़ी मेहनत करनी पड़ती है। घर में लोगों के झूठे बर्तन साफ़ करना, झाड़ू पोछा लगाना और अब तो वो कोयले की फैक्ट्री में कोयला तोड़ने का भी काम करने लग गई थी। एक तरफ़ तीनों बेटियाँ बड़ी हो जाती हैं, जिन्हें हॉस्टल के बाद शहर की हवा लग जाती है और वह क्लब में जाने वाली बिगड़ैल लड़कियाँ बन जाती हैं, जिन्हें अपनी माँ की याद भी नहीं आती है। वहीं दूसरी ओर आज भी वह वैसे ही सर्दी का दिन था जहाँ गरीब माँ बूढ़ी हो गई थी। उसके कंधे और बाजू में अब कुछ भारी काम करने की क्षमता नहीं थी, लेकिन वह फिर भी कर रही थी। ओह, बाप रे बाप, मैं इसे तोड़ कर ही रहूँगी। बहुत मज़बूत है ये। बस कर सविता, और कितना काम करेगी तू? रोज इतनी मेहनत क्यों करती है? अपने शरीर पर भी ध्यान दे। अरे बच्चों के लिए काम भी नहीं करूँ क्या? पैसे भेजने हैं बच्चों को। अपनी बेटियों के बारे में अंधी हो गई हो। अभी तक तुम्हारी बेटियाँ तुमसे मिलने नहीं आई। हॉस्टल की पढ़ाई खत्म हो चुकी है, चार महीने पहले। तेरे बदन पर एक शॉल तक नहीं है। और ऐसी होती हैं बेटियाँ, जिसकी माँ मरे या ज़िंदा रहे, कोई फ़र्क नहीं पड़ता उन्हें। जो भी हो चंदा बहन, पर मुझे विश्वास है, मेरी बेटियाँ ज़रूर आएँगी। वहीं क्लब से आकर तीनों बेटियाँ कहती हैं, गाइस, हम अपनी माँ से मिलने कब से नहीं गए, चलो घर चलते हैं। हाँ वरना वो बोलेंगी भी और पैसे भेजना भी बंद कर देंगी। अगले दिन ही तीनों बेटियाँ ट्रेन से अपनी माँ के पास गाँव पहुँच जाती हैं, जहाँ अपने गरीब से झोपड़ी घर को देखकर कहती हैं, माँ, ये तो वही हमारा पुराना ही घर है, नया नहीं बनवाया क्या? सविता बेटियों को देख गले लगाती है। अरे अरे, थोड़ा दूर रहिए, काले से मिट्टी के हाथ हैं। मेरी मेरी बच्चियाँ, तुम्हें देखने के लिए मेरी आँखें तरस गई थी, आखिर तुम आ ही गई। माँ, ये बताओ तुम, हमें पैसे तो इतने भेजती हो जैसे अमीर हो, और घर तो वही है झोपड़पट्टी वाला। <laughs> बेटा, मैंने पैसे जो भी कमाए थे वो तुम्हारी पढ़ाई में ही लगा दी है, मैंने अपने लिए यहाँ कुछ नहीं किया। ओफो, यहाँ कितनी ठंड है, हमारे यहाँ तो हीटर और कंबल भी था।
और यहाँ कुछ भी नहीं है। चलो हम तीनों वापस चलते हैं। बैठने की जगह भी नहीं है। अरे बेटा, वो खटिया है ना, उस पर बैठ जाओ। कहीं मत जाओ मुझे छोड़कर, मैं तुम्हारे लिए कंबल और हीटर का इंतज़ाम कर दूँगी। आओ आओ पहले चाय बना दूँ। नो वे, हमें इन गंदे हाथों से चाय नहीं पीनी है। कहीं हमारी तबीयत खराब हो गई तो? ठीक है मेरी बच्चियों, जैसा तुम ठीक समझो। कुछ ही देर में शाम होने वाली है, तुम तीनों खटिया पर सो जाना, मैं नीचे सो जाऊँगी। ठंड बहुत ज़्यादा है बेटा, ख्याल रखना तुम तीनों अपना। सविता अपनी तीनों बेटियों को खुश करने के लिए कोयले के कारखाने में जाकर कोयले तोड़ती है। इसके बदले में वह मालिक से पैसे एडवांस लेती है।
अरे सविता, तुम कितना काम करती हो अपनी बेटियों के लिए हाँ? तुम्हारी तीनों बेटियों को जरा सा भी एहसास नहीं है तुम्हारी तकलीफ़ का।
कोई बात नहीं मालिक जी, नादान है, वह मुझे हीटर और कंबल का इंतज़ाम करना है ना। मैं चलती हूँ, धन्यवाद। फिर सविता तीनों बेटियों के लिए थोड़े से काजू बादाम, कंबल और एक हीटर खरीद के ले जाती है, जिससे तीनों हीटर में मस्त बैठी रहती हैं और काजू बादाम खाती हैं। रात होते ही तीनों बेटियाँ कंबल और हीटर के मज़े लेकर सोती हैं। वहीं सुबह होते ही बूढ़ी सविता की तबीयत खराब हो जाती है ठंड के कारण। फिर तीनों बेटियाँ उसे पास के अस्पताल में ले जाती हैं, जहाँ डॉक्टर उसे जाँच करते हैं।
इन्हें ठंड लग गई है और इनकी हड्डियाँ भी कमज़ोर हो गई हैं। कुछ दिन बेड रेस्ट पर रहेंगी ये।
ओके डॉक्टर, बहन अलग ही ड्रामे हैं इनके। चल इन्हें लेकर घर चलते हैं, फंसा दिया यहाँ। फिर तीनों बेटी रिक्शे में सविता को ले जाती हैं तो उसके कारखाने के मालिक की नज़र पड़ती है।
अरे रुको रुको भाई, ये सविता को क्या हो गया? तुम इसकी बेटियाँ हो?
हाँ, थोड़ी तबीयत खराब है इनकी।
अरे तुम्हें ऐशो आराम की ज़िंदगी देते देते इसने खुद को कंस्ट्रक्शन साइट में घिस दिया। कभी दूसरों के झूठे बर्तन साफ़ किए और अब ये कोयले के काम में लग गई। बचपन से तुम्हारे पिता के जाने के बाद कितना संघर्ष किया है, पर तुमने अपनी माँ के लिए क्या किया?
अंकल, हमें ये बात बिल्कुल भी नहीं पता थी कि हमारी माँ ने हमारे चक्कर में खुद की तबीयत खराब कर ली। भगवान हमें कभी माफ़ नहीं करेगा। हमारी बूढ़ी माँ ने हमारे लिए सच में बहुत किया है, पर हम कुछ नहीं कर पाए। हम सबको माँ का ख्याल रखना होगा। अंकल, हमारी आँखें खोलने के लिए और सच्चाई बताने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। फिर तीनों बेटियाँ अपनी माँ को घर ले जाती हैं और उसी कंबल को सविता को ओढ़ा देती हैं। फिर हीटर चलाकर उसकी बहुत सेवा करती हैं। फिर तीनों बेटियाँ सविता को शहर ले जाती हैं और वहाँ उसका खुशी खुशी ख्याल रखने लगती हैं। तो दोस्तों, हमेशा अपनी माँ को समझें, कभी उनकी परवरिश पर उंगली ना उठाएँ, क्योंकि वह हमारे लिए सारी दुनिया से लड़ सकती है।